वेलकम डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आर सर के यूट्यूब चैनल पर। और आज हम एक नए चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं और वो जो टॉपिक आपका होगा स्ट्रेट लाइन होगा। तो फटाफट से फटाफट से सारे के सारे बच्चे आ जाएं, उसके बाद में स्टार्ट करते हैं आज का अपना लेक्चर। ठीक है, ये आपके पास मिशन 2021 का क्लास नंबर 43 होने वाला है, तैंतालीसवें नंबर का क्लास होने वाला है। और इस क्लास में हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का पार्ट डिस्कस करेंगे। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का एक पार्ट मैंने आपको कंप्लीट करवा दिया है, टू डी ज्योमेट्री। काफ़ी बच्चों को तो यही पता नहीं रहता कि ये टू डी ज्योमेट्री का ही पार्ट है। मैंने स्टार्टिंग में बोल दिया था कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का मतलब two D geometry, two dimensional geometry, और टू डायमेंशनल ज्योमेट्री का एक पार्ट आपका पोर्शन, एक जो पोर्शन है वो कंप्लीट है पॉइंट। ठीक है, अब दूसरा पॉइंट आज मैं स्टार्ट करूंगा वो होगा आपका स्ट्रेट लाइन। अगर किसी बच्चे को अनअकैडमी लर्निंग ऐप का पता नहीं हो तो उसे बता दूं, आप अपने गूगल प्ले स्टोर में जाके अनअकैडमी लर्निंग ऐप सर्च करिए और ऐसा आइकन आपको दिखेगा, वहां से उसको डाउनलोड करके इंस्टॉल करें। नाम, पता, फोन नंबर, ईमेल आईडी पूरा सही भरने के बाद में आपको सर्च कैटेगरी या सेलेक्ट गोल के अंदर आपको ये ऑप्शन चूज करना है, NDA, air force, X Y, navy category. वहां पे आर सर का फोटो आपको नजर आ जाएगा। अगर आपको फिजिक्स की क्लास, ये क्लास बेटा टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ये वाली क्लास आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट है। ठीक है, सुबह आठ बजे अगर आपको फिजिक्स की प्रैक्टिस करनी है, कोई रिपीटर बच्चा हो, कोई फ्रेशर बच्चा हो, तो ये वाली करा, ये वाली जो क्लास है आप जरूर से अटेंड करें। वहां पे सर्च कर सकते हैं या फोटो चलता हुआ आपको मिल ही जाएगा। लेकिन अगर कोई बच्चा पेड कोर्स में जाना चाहता है, पैसे देकर पढ़ना चाहे, तो इसका वन मंथ का, थ्री मंथ का, सिक्स मंथ का चार्जेस आपका ये रहेगा। और अगर आप ये वाला कोड अप्लाई करते हो तो इससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा, दस परसेंट आपको डिस्काउंट मिलकर ये वाला जो कोर्स आपको होगा, जैसे सोलह सौ रुपये का है तो एक सौ साठ रुपये लेस, चार हज़ार रुपये का है तो आपका चार सौ रुपये लेस, दस परसेंट। इसी के साथ में आप मैथ, फिजिक्स, इंग्लिश और रागा की जो क्लासें हैं, मैथ, इंग्लिश, फिजिक्स और रागा की जो क्लासें आपकी है, उनको आप एक्सप्लोर कर पाओगे। ठीक है, चलो जी आ जाए सारे के सारे बच्चे आ जाएं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है टीम स्पेस आर सर, जहां पे हर क्लास का पीडीएफ और कोई अपडेट जो आपको प्रोवाइड करवाया जाना चाहिए वो अपडेट आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया जाता है। ये हमारी टीम है, टीम आर एस सर, जो आपके लिए तन मन धन से दिन रात लगी हुई रहती है। और क्या ही मैं बताऊं कि ये वाली टीम की कितना डेडिकेशन है, आपने देख ही लिया होगा और इन फ्यूचर आप देखते रहोगे। ये हमारी पूरी क्लासेस की टाइमिंग है। कोई बच्चा नया आया हो, अभी अगर क्लास के अंदर पहली क्लास अगर ले रहा हो तो ये हमारी क्लास का पूरा टोटल टाइमिंग रहेगा। आप ज्वाइन कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। सुबह सात से लेकर शाम को पाँच बजे तक क्लासें यहाँ पर चलती है।
इंग्लिश के लिए सुबह मॉक टेस्ट, फिर इंग्लिश का आपका हो जाता है ग्यारह चोरी आपके पास बारह बजे की जो क्लास होती है इंग्लिश की क्लास, वो कॉन्सेप्ट की क्लास और इसके अंदर वो केप की क्लास, ठीक है। उसके बाद में नाइन ए एम पर आपके पास मैथ्स का मॉक टेस्ट होता है। बारह बजे ग्यारह बजे की क्लास में आपका मैथ्स का कॉन्सेप्ट होता है, जो कॉन्सेप्ट आपने सीखा उसका प्रैक्टिस आपका यहाँ पे होता है। फिजिक्स की एक क्लास यहाँ पे है और ये कॉन्सेप्ट की क्लास है। प्रैक्टिस सेशन जो आपका होता है अनअकैडमी पर स्पेशल होता है फ्री, तो टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासें आपकी हैं, आप आराम से एंजॉय कर सकते हो, ठीक है। अब एक बार जो बच्चा क्लास में आ चुका है, एक बार आई लव माई पेरेंट्स का कमेंट कर देगा, उसके बाद में स्टार्ट हो जाए। और बेटा उसके बाद में फटाफट से मुझे कमेंट चाहिए आई लव माई पेरेंट्स का, ताकि मेरे अंदर भी वो एनर्जी आ जाए, मेरे अंदर भी वो एनर्जी आ जाए कि मैं आपको पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट दिल दिमाग गुर्दे फेफड़े सबके अंदर में स्कैन कर सकूं। फटाफट से वो एनर्जी आप मेरे अंदर भर सकते हैं। फटाफट से बच्चा, फटाफट से आई लव माई पेरेंट्स का कमेंट में स्पैम चाहूंगा। मुझे पता है कि आप अपने माँ बाप से कितना प्यार करते हैं और वो भी आपसे बहुत प्यार करते होंगे, ठीक है। चलो जी बेटा फटाफट से आ जाएं और फटाफट से सारे के सारे बच्चे, सारे के सारे बच्चे कि कैसे हार जाऊं इस जंग को, कैसे हार जाऊं इस जंग को, मेरी माँ मेरी जीत का इंतजार किए बैठी है, मेरी माँ मेरी जीत का इंतजार किए बैठी है। बेटा आपको पूरे कॉन्सेप्ट इस तरीके से अपने दिल दिमाग में उतारने हैं और इस पेपर के अंदर फोड़ के ऐसा रखना है कि अपनी माँ जो है इस दुनिया के अंदर, जिसको अपने माँ बाप, अपने जो पेरेंट्स हैं, उनको सबसे ज़्यादा खुशी जो है उनको आपके सिलेक्शन से है। तो आप पूरी डिसिप्लिन के साथ में क्लास में बैठे, एक एक चीज को नोट करने की कोशिश करें, मेरे साथ में नोट करने की कोशिश करें। धीरे धीरे मैं एक्सप्लेन करता हुआ चलूंगा और यहां से टॉप से जीरो से लेकर टॉप लेवल तक आपको लेकर जाऊंगा मैं, ठीक है। चलो जी स्टार्ट करता हूं। क्लास के बीच में मेरे को किसी बच्चे का कमेंट नजर नहीं आना चाहिए। कोई बच्चा चाहे कमेंट में कुछ भी करे, आपको कमेंट नहीं करना। जो पढ़ने वाला बच्चा होगा, जिसने प्रॉमिस कर दिया है आई लव माई पेरेंट्स का, अगर कमेंट कर ही दिया तो वो बच्चा बीच बीच में कोई कमेंट नहीं करेगा। आपको फोकस करना है यहां पर, ठीक है। ऑफलाइन के लाखों रुपए बचा रहा हूं आपके, लाखों रुपए आपके बच रहे हैं। यहां से कॉन्सेप्ट आप कवर करिएगा, कोई प्लस से भी बढ़िया यहां पर मटेरियल में देने की कोशिश करूंगा आपको, ठीक है। चलो जी, चलो जी स्टार्ट करते हैं। अब मुझे किसी बच्चे का कमेंट न तो मैं देखूंगा, आप कमेंट कर दो जाए, मैं देख तो रहा नहीं हूं कमेंट, मैं बीच में कहीं कमेंट देखता हूं तो मुझे पता चल जाता है आपका, अ, कहाँ पे गलती करते हो, तो वो मैं पहले ही आपको सुधार करके यहाँ पे प्रोवाइड करवाता हूँ। चलो जी, टॉपिक जो आपका होगा आज की क्लास के अंदर वो होगा आपका स्ट्रेट लाइन होगा। स्ट्रेट लाइन का मतलब होता है सर सरल रेखा। तो इस सरल रेखा की अपन बात करेंगे। बात करूं मैं इसका जो ग्राफ होता है, बिल्कुल सीधी सी बात है, स्ट्रेट लाइन ये आपके पास लाइन होती है, ऐसी लाइन होती है। टू डी के अंदर कोई भी जो लाइन आपके पास होती है उसको अपन एज ए स्ट्रेट लाइन ही मानते हैं, स्ट्रेट लाइन मानते हैं, ठीक है। और अगर मैं बात करूं स्ट्रेट लाइन की, तो स्ट्रेट लाइन वो होता है आपके पास x और y की सिंगल पावर की जो इक्वेशन आपके पास होती है, x और y की सिंगल पावर की जो इक्वेशन होती है वो स्ट्रेट लाइन होती है। जैसे मान लो कि आपके पास ऐसा लिख दिया ए एक्स प्लस का बी वाई प्लस का सी बराबर आपके पास जीरो, तो x और y के अंदर सिंगल पावर की जो इक्वेशन होती है वो क्या होती है, स्ट्रेट लाइन होती है। ध्यान रखना, एक एक चीज जो मैं आपको बोल रहा हूं ना वो आप कॉन्सेप्ट दिल के अंदर उतारो, फील करो चीज को, मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं आपको, ठीक है। X और y की सिंगल पावर की जो इक्वेशन है वो क्या होती है, स्ट्रेट लाइन। आप कहोगे कि सर x प्लस का c बराबर जीरो, ये क्या स्ट्रेट लाइन है क्या? बिल्कुल सर, ये आपका क्या है, स्ट्रेट लाइन है। अगर मैं कहूं सर आपके पास y बराबर आपके पास वन अपॉन एक्स, क्या सर स्ट्रेट लाइन है क्या? यहाँ पे देखो y की पावर है वन और x की पावर को ऊपर लेके जाओगे तो क्या है, माइनस वन। ये जो आपके पास इक्वेशन है सर, ये आपके पास स्ट्रेट लाइन नहीं है, ये आपके पास स्ट्रेट लाइन नहीं होगी, ये आपके पास सरल रेखा नहीं है, ठीक है। X और y की सिंगल पावर की इक्वेशन ही उसमें होनी चाहिए। यहाँ पे पावर माइनस वन आ गई जिसको अपन स्ट्रेट लाइन नहीं कहेंगे बेटा, ठीक है, ये स्ट्रेट लाइन हम नहीं कहेंगे। चलो जी, स्ट्रेट लाइन को समझने के लिए दो चीजों की आपको जरूरत है और उनमें से जो पहली चीज है वो है आपका क्या, स्लोप। पहला जो चीज आपके पास है स्लोप। स्लोप का मतलब आपके पास क्या होता है, ढाल होता है। स्लोप का मतलब ढाल। कोई भी लाइन जो आपकी है, कोई भी लाइन एक्स एक्सिस के साथ में पॉजिटिव एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में जो एंगल बनाती है उसकी स्पर्श ज्या, जो मतलब उसका टेंजेंट होता है, उसी को अपन क्या बोलते हैं, ढाल बोलते हैं। कोई भी, फिर से सुनना, कोई भी जो लाइन है उसका पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ में, ये मान लो कि आपके पास लाइन है, ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, उसके साथ में जो झुकाव है उसी को अपन स्लोप बोल देते हैं। और ये जितना एंगल बनाती है पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ में, उसकी टेंजेंट या उसकी स्पर्शज्या, उसी को क्या बोला जाता है, ढाल बोला जाता है। और इस ढाल को रिप्रेजेंट हम करते हैं किससे, एम से। इस ढाल को रिप्रेजेंट किया जाता है एम से। और इसको कैलकुलेट करने के जो तरीके होते हैं वो अलग-अलग तरीके होते हैं। पहली बात अगर मैं बताऊं कि ढाल को कैलकुलेट करने का जो पहला मेथड है वो है आपके पास टेन थीटा। एम बराबर आपका क्या होता है, टेन थीटा। एम बराबर टेन थीटा। अगर आपको थीटा गिवन है और वो एंगल अगर पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ में है, थीटा पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ में एंगल बना हुआ होना चाहिए, वाई एक्सिस के साथ में नहीं, पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ में जो एंगल बना हुआ है वहां से अपन एम बराबर क्या निकाल सकते हैं, टेन थीटा निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये वाली चीज आप ध्यान रखोगे, m बराबर टेन थीटा। अगर मान लो कि थीटा, थीटा अगर आपके पास हो, थीटा आपके पास अधिक कोण हो, थीटा अधिक कोण, अधिक कोण का मतलब है ऑब्ट्यूस एंगल हो, अधिक कोण हो, नब्बे से ज्यादा हो, ऑब्ट्यूस एंगल हो। अगर आपके पास थीटा ऑब्ट्यूस एंगल हो, अधिक कोण हो, तो ऐसे केस में m जो आपके पास होगा वो क्या होगा, लेस देन जीरो, वो क्या होगा, लेस देन जीरो। अगर थीटा जो है वो आपके पास एक्यूट एंगल है, एक्यूट एंगल का मतलब है न्यून कोण है, एक्यूट एंगल का मतलब क्या है, न्यून कोण। अगर थीटा आपके पास न्यून कोण हो तो ऐसे केस में m जो आपके पास होगा वो क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा। ढाल जो होगा रेखा का वो क्या होगा आपके पास, जीरो से बड़ा। अगर मान लो कि थीटा आपके पास जीरो हो तो यहाँ पे अगर आप जीरो रखोगे तो m बराबर आपका क्या आ जाएगा, जीरो। थीटा बराबर जीरो होने पर m बराबर क्या होगा, जीरो। और ऐसे केस में जो लाइन आपके पास होती है straight line is parallel to x axis. अगर आपके पास किसी भी लाइन का ढाल अगर जीरो है, किसी भी लाइन का ढाल अगर आपके पास जीरो के बराबर है तो वो लाइन हमेशा एक्स एक्स के समांतर रहेगी। अगर मान लो कि थीटा बराबर आपके पास 90 है, थीटा बराबर 90 आपने रखा यहाँ पे, तो m बराबर आपका कितना आ जाएगा, इनफाइनाइट। m बराबर कितना आ जाएगा, इनफाइनाइट। और इस केस में जो लाइन आपके पास होगी, स्ट्रेट लाइन जो होगी वो पैरेलल होगी आपके पास कौन सी एक्सिस के, वाई एक्सिस के पैरेलल होगी। तो ये चीज आपको समझ में आ जानी चाहिए कैसे कैसे इनके डायग्राम बनते हैं। थीटा अधिकोण कैसे बनेगा, जैसे मान लो कि लाइन आपके पास ये तो कोऑर्डिनेट एक्सिस है और लाइन अगर आपके पास ऐसी हो तो ये जो एंगल बन रहा है ना वो आपके पास क्या है, अधिकोण 90 से ज्यादा है, ऑब्ट्यूस एंगल है, ठीक है। दूसरी एक्यूट एंगल कैसा होगा, मान लो कि लाइन आपके पास ऐसी है, ठीक है, लाइन ऐसी है तो ये जो एंगल आपका बन रहा है वो क्या है, एक्यूट एंगल। थीटा बराबर जीरो का केस, थीटा बराबर जीरो ये है एक्स एक्सिस, ये मूल बिंदु है आपका, और अगर लाइन आपके पास ऐसी हो तो उस केस में क्या मानते हैं, थीटा बराबर जीरो मानते हैं। अगर आपके पास थीटा बराबर 90 का जो केस होगा वो ऐसा होगा, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, और लाइन अगर आपके पास ऐसी है, ये वाला एंगल 90, तो ये आप सबके डायग्राम बनाते रहना। टू डी आपको टू डायमेंशनल ज्योमेट्री तभी समझ में आएगी जब आप एक एक जो चीज है उसका डायग्राम बनाना सीख जाएंगे, ठीक है। मतलब मन के अंदर ये सोचो रेखाएं कैसी है, रेखा कैसी है, सोचो रेखा के बारे में, मतलब लाइन के बारे में सोचना है, ठीक है, समझ गए। तो रेखा के अंदर एक चीज तो अपनी ये आ गई, क्या, ढाल। आ गई बात समझ में बेटा, बात समझ में आ गई होगी। ये रेखा के अंदर आपके पास ढाल के गणित है। एक तरीका तो है कि अपन m बराबर टेन थीटा, m बराबर टेन थीटा से क्या निकालते हैं, ढाल। दूसरी बात, और भी तरीके हैं इस ढाल को कैलकुलेट करने के लिए। अगर आपको दो पॉइंट अगर दे रखे हैं, मान लो कि आपको दो पॉइंट दे रखे हैं, इस लाइन के ऊपर दो पॉइंट दे रखे हैं, x one comma y one और x two comma y two. अरे भाई साहब, रेखा का पता करने के अलग-अलग तरीके हैं। रेखा का फोन नंबर आपको मिल गया, फोन नंबर की लोकेशन आपने ले ली। रेखा का कोई लेटर आपको मिल गया, उसके अंदर पता लिखा हुआ था, वहां से ले लिया। रेखा का आधार कार्ड आपको मिल गया, उसके घर पे पहुंच गए, ठीक है। हाँ, रेखा की शादी है, जीमने चले गए। तो ऐसी अलग-अलग गणित हो सकती है। तो रेखा का घर अपन पता करेंगे। मान लो दूसरी कंडीशन है, दो पॉइंट अगर आपको दे रखे हैं तो अगर इस तरीके से दो पॉइंट अगर आपको दे रखे हैं तो रेखा का जो ढाल हम निकालेंगे y two minus y one upon x two minus x one, m बराबर क्या होगा आपका y two minus y one upon x two minus x one, ये रेखा का ढाल होगा। अगर दो पॉइंट अगर दे रखे हैं तो रेखा का ढाल y two minus y one upon x two minus x one से अपन कैलकुलेट करेंगे। तीसरी गणित, अगर मान लो कि आपको लाइन की इक्वेशन ही दे रखी है डायरेक्ट ही, अगर ए एक्स प्लस का बी वाई प्लस का सी बराबर जीरो, ये लाइन की इक्वेशन ऑलरेडी आपको गिवन है, ऑलरेडी लाइन की इक्वेशन अगर गिवन है तो रेखा का जो स्लोप होगा, स्लोप का मतलब समझ जाना, स्लोप का मतलब होगा सर ढाल, और रेखा का जो ढाल होता है वो होता है आपके पास माइनस एक्स का गुणांक बटे वाई का गुणांक। क्या? माइनस एक्स का गुणांक बटे वाई का गुणांक। क्या? माइनस एक्स का गुणांक बटे वाई का गुणांक, minus coefficient of x upon coefficient of y, ये आपके पास लाइन का स्लोप होता है। ये चीज आपको समझ में आ गई होगी, ये वाली चीज आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। चलो जी, तो एक चीज मैंने समझा दी है कि रेखा का जो ढाल है वो आपके पास क्या होता है, ठीक है। दूसरी चीज के ऊपर मैं चलता हूं, है ना, दूसरी चीज के ऊपर मैं चलता हूं। बेटा फालतू के कमेंट ना करो तो ही फायदा है आपको, क्योंकि आपको जब यहाँ पे कमेंट करोगे, ज्यादा भावनाओं के अंदर घुसने की कोशिश करोगे तो यहाँ का जो पूरा आपके दिमाग से बिल्कुल साफ हो जाएगा। दूसरी चीज, दूसरी चीज जो आपके पास है वो क्या है, इंटरसेप्ट। क्या है? इंटरसेप्ट। इंटरसेप्ट का जो मतलब होता है वो होता है अंतःखंड। क्या होता है? अंतःखंड। अब ये अंतःखंड क्या चीज है वो जरा समझना। अंतःखंड क्या चीज होती है, अंतःखंड क्या होता है, कोई भी जो लाइन आपके पास होती है, कोई भी लाइन किसी भी एक्सिस को ओरिजिन से, मूल बिंदु से जितनी दूरी पर कट करती है वो ही डिस्टेंस जो आपके पास होती है उसको बोलते हैं इंटरसेप्ट। फिर से सुनना, फिर से सुनना क्या है आपके पास, सारे नमूने पेश करूंगा थोड़ी देर। हाँ वो बोलते हैं ना यार बीच में गोछा मत करो यार, मैं जैसा पढ़ा रहा हूँ पढ़ाने दो, क्योंकि मैं सारी चीजें बता दूंगा, कोई भी चीज आपकी नहीं छोड़ूंगा। तो इंटरसेप्ट क्या होता है, कोई भी लाइन किसी भी एक्स को ओरिजिन से, मूल बिंदु से जितनी इकाई डिस्टेंस पर कट करती है वो क्या होता है, इंटरसेप्ट होता है। जैसे मान लो कि आपके पास ये वाली एक लाइन है, ठीक है, ये तो आपके पास वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, और एक लाइन जो आपके पास है वो लाइन आपकी इस तरीके से गुजर रही है, ये वाली लाइन आपके पास है। तो ये रहा आपका ओरिजिन, और ये ओरिजिन से एक्स एक्सिस को कितनी डिस्टेंस पर कट कर रही है, ये वाली जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को अपन क्या बोलते हैं, ये है आपका इंटरसेप्ट ऑन एक्स एक्सिस। क्या है? Intercept on x axis, intercept on x axis मतलब एक्स एक्स पर काटा गया अंतःखंड, ठीक है। और ये जितनी इकाई दूरी पर वाई एक्स को मूल बिंदु से काटती है, वाई एक्स को मूल बिंदु से जितनी इकाई दूरी पर काटती है वो होता है आपका intercept on, intercept on Y axis, Y axis पर काटा गया आपका अंतःखंड, ठीक है। कि सर ये वाली क्या है, यहां से लेकर यहां तक की जो दूरी आपके पास है इसको बोलते हैं इंटरसेप्ट बिटवीन एक्सिस। क्या बोला जाता है? Intercept Between axis, intercept between axis, अक्षों के बीच में काटा गया अंतःखंड, ठीक है। तो अंतःखंड क्या होती है? एक डिस्टेंस होती है, एक दूरी होती है, और वो दूरी कौन सी होती है? एक्स एक्स पे अगर जितनी दूरी काटती है वो एक्स अक्ष पे काटा गया अंतःखंड, ये वाई एक्स पे काटा गया अंतःखंड, और जो दोनों के बीच में होता है उसको क्या बोलते हैं? इंटरसेप्ट बिटवीन एक्स एक्सिस, अक्षों के ऊपर काटा गया अंतःखंड। अगर ये आपके पास इंटरसेप्ट ऑन एक्स एक्सिस जो है, इंटरसेप्ट ऑन एक्स एक्सिस, ये वाला जो अंतःखंड है उसको डिनोट किया जाता है किसे? स्मॉल ए से। और वाई एक्स पे जो काटा गया अंतःखंड है उसको किससे डिनोट किया जाता है? बी से। अब इनको कैलकुलेट कैसे करते हैं, कैसे ये पॉजिटिव नेगेटिव कैसे आपके पास होते हैं, जरा समझना कि अगर मान लो कि कोई लाइन, कोई लाइन इस तरीके से भी हो सकती है, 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 ये चार कंडीशन के अंदर लाइंस हो सकती है। तो ये आपके पास हुआ ए, ये हुआ आपके पास बी, ये एक्स अक्ष पे काटा गया अंतःखंड है यहाँ से यहाँ तक, तो ये होगा ए, और यहाँ से यहाँ तक वाई एक्स पे काटा गया अंतःखंड है बी, ठीक है। तो किस किस के केस में आपके पास ये पॉजिटिव होंगे कि नेगेटिव होंगे? अगर मैं बात करूं इस केस के अंदर, पहला केस, ये पहला केस है, ये दूसरा केस है, ये तीसरा केस है, ये चौथा केस है। तो पहले केस में देखो एक्स एक्सिस को पॉजिटिव साइड से कट कर रही है, एक्स एक्सिस को पॉजिटिव साइड से, वाई एक्सिस को पॉजिटिव साइड से। जब दोनों एक्सों को पॉजिटिव पॉजिटिव से अगर कट करती है तो इस केस में ए ग्रेटर देन जीरो और बी ग्रेटर देन जीरो। आ गई बात समझ में। एक्स एक्स पर इंटरसेप्ट भी पॉजिटिव होगा और वाई का इंटरसेप्ट भी क्या होगा, पॉजिटिव होगा। लेकिन ये सेकंड केस वाली जो लाइन है, ये वाली जो लाइन है, ये देखो एक्स एक्स को नेगेटिव साइड से काट रही है, ओरिजिन यहाँ पे, एक्स एक्सिस को इधर से, इसका मतलब ए जो आपके पास होगा, ए जो आपके पास होगा वो क्या होगा, लेस देन जीरो, और बी वाई एक्स को ऊपर से काट रही है तो बी क्या होगा आपका, less, B is greater than क्या होगा, जीरो होगा। A less than zero, B greater than zero. आप आराम से बता सकते हो कि इस केस की अगर मैं बात करूं केस, केस नंबर थर्ड की, तो ये वाली जो लाइन है एक्स एक्सिस को नेगेटिव डायरेक्शन से काट रही है, इसका मतलब ए जो आपके पास होगा वो लेस देन, और बी को नीचे से काट रही है, वाई को नीचे से काट रही है, तो इस केस के अंदर बी क्या होगा, लेस देन जीरो। इस केस की अगर मैं बात करूं तो ये एक्स एक्सिस को पॉजिटिव से, वाई को नेगेटिव से, एक्स एक्सिस को पॉजिटिव से काटती है तो ये क्या होगा, ए क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो, वाई को नीचे से काट रही है तो इस केस में बी क्या होगा आपका, लेस देन जीरो। तो ये गणित होती है इंटरसेप्ट की। क्या गणित होती है, इंटरसेप्ट की गणित आपके पास होती है। बेटा इसका जो स्लोप अगर आप पूछ रहे हो ना, इसका स्लोप देख लो एंगल कितना बन रहा है, इसका जो स्लोप आपके पास होगा वो होगा आपका पॉजिटिव होगा। इस केस में जो स्लोप आपके पास होगा पॉजिटिव, इस केस में एंगल देख लो कितना है, 90 से ज्यादा है तो नेगेटिव। यहाँ पे मैं स्लोप की वजह से बात भी नहीं कर रहा हूं, मैंने आपको इंटरसेप्ट बताया है, इंटरसेप्ट पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि लाइन इंटरसेप्ट कट करे ही नहीं करे, ठीक है। जैसे मैं बात करता हूं, आपके पास ऐसे डायग्राम मैंने बनाए, एक डायग्राम मैंने आपको ऐसा बनाया, ये तो था क्या आपका ओरिजिन, और एक लाइन आपके पास ऐसी चली गई है ना, ऐसी आपके पास लाइन चली गई, या फिर लाइन आपके पास ऐसी आ जाए, ये तो ओरिजिन है और ये आपके पास लाइन है।
तो इस केस में अगर मैं बात करूं, एक तो ऐसा केस हो सकता है या फिर आपके पास ओरिजिन तो यहाँ पे है और एक लाइन आपके पास ऐसी हो सकती है, या तो ऐसा हो सकता है या फिर ऐसा हो सकता है कि ओरिजिन तो आपका यहाँ पे है और लाइन जो आपकी जा रही है वो यहाँ पे। तो ऐसे केस में अपन क्या बताएंगे, इंटरसेप्ट के बारे में क्या बताएंगे, ठीक है। हाँ जी हाँ बताओ फटाफट से कि इसके अंदर एक्स एक्सिस का जो इंटरसेप्ट है, जिस एक्सिस को कट करेगी इंटरसेप्ट उसी पे बनेगा, जिसको कट ही नहीं करेगी उस पर इंटरसेप्ट नहीं बनेगा, जीरो होगा। तो ऐसे केस में सर ये y को तो कट नहीं कर रही है और x axis को पॉजिटिव साइड से कट कर रही है, क्या पॉजिटिव साइड से, इसका मतलब इस केस के अंदर a तो क्या होगा, जीरो से बड़ा होगा, लेकिन जो बी वाई एक्सिस का इंटरसेप्ट होगा वो क्या होगा आपका, जीरो होगा, क्योंकि y को ये कट ही नहीं कर रही है, y को कट ही नहीं करती है तो y का इंटरसेप्ट क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। बेटा पीडीएफ मिल जाएगी, पीडीएफ मिल जाएगी, विश्वास करो यार, अभी कॉन्सेंट्रेट यहां पे करो, कॉन्सेंट्रेट यहां पे। चलो जी दूसरा कि सर यहां पे हम देखेंगे कि ये वाई एक्स को ऊपर से काट रही है और वाई एक्स को अगर ऊपर से काटती है तो यहां पर वाई एक्सिस का जो इंटरसेप्ट है वो तो क्या होगा, पॉजिटिव, और एक्स एक्सिस वाला कि सर एक्स एक्सिस को तो ये काट ही नहीं रही तो एक्स एक्सिस का इंटरसेप्ट क्या होगा, जीरो होगा। इस केस के अंदर अगर मैं बात करूं कि ये सर देखो नीचे से जा रही है लाइन, वाई एक्सिस को नीचे से काट रही है, इसका मतलब वाई एक्सिस का इंटरसेप्ट तो क्या होगा, लेस देन जीरो, और एक्स एक्स को काट ही नहीं रही, इसका मतलब क्या होगा, जीरो होगा। इस केस में, इस केस तो ये तो आप भी बता दो, ये तो फटाफट से बताओ कि ये जो कंडीशन आपके पास है ना फोर्थ कंडीशन, इसके अंदर इंटरसेप्ट की पोजीशन क्या होगी। फटाफट से एक एक बच्चा कमेंट कर देगा, अब फटाफट से एक एक बच्चा कमेंट कर देगा कि ये जो पोजीशन है पोजीशन नंबर फोर, उसके अंदर इंटरसेप्ट की पोजीशन क्या होगी, ए और बी की पोजीशन क्या होगी, फटाफट से बोलो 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 फटाफट से क्या होगा आपके पास। इसका पूछ रहा हूं मैं, इसका ए और बी की क्या गणित है इसके अंदर, फटाफट से बताओ। ए बराबर जीरो, बी बराबर जीरो, क्या बात है, बोलो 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 फटाफट से। A less than zero, B बराबर zero, A less than zero, B बराबर जीरो, बच्चे ने लिखा है A less than zero, B बराबर जीरो, चलो सही बात है। B less than zero, A less than zero, A less than zero, A बराबर जीरो। अच्छा चलो जी देखो बेटा, ये ए को देखो कौन से साइड से कट कर रही है, एक्स एक्सिस को नेगेटिव साइड से, इसका मतलब एक्स एक्सिस का जो इंटरसेप्ट है वो तो होगा आपका नेगेटिव, और वाई को कट ही नहीं कर रही है, और वाई को अगर कट ही नहीं कर रही है तो वो क्या होगा आपका, जीरो होगा। एक लाइन और बनती है और वो जो लाइन आपके पास होती है वो लाइन ऐसी होती है जो चौराहे से होकर गुजरती है, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन, ये वाली लाइन, ठीक है, ये वाली लाइन है। ऐसी टाइप की जो लाइनें होती है ना, वो, वो लाइनें जो आपके ओरिजिन से पास होती है, line passing through origin, line passing through origin, जो लाइनें आपकी जीरो कोमा जीरो से पास होती है उनका जो इंटरसेप्ट होता है उसके अंदर ए बराबर जीरो होता है और बी बराबर भी क्या होता है, जीरो होता है। ए बराबर जीरो और बी बराबर जीरो। आ गई क्या बात समझ में? जो लाइन ओरिजिन से पास हो जाती है, जो मूल बिंदु से गुजर जाती है, उसका इंटरसेप्ट, दोनों इंटरसेप्ट क्या होते हैं, जीरो जीरो होते हैं, ठीक है, जो दोनों इंटरसेप्ट आपके पास जीरो जीरो होते हैं।
चलो जी आगे लेकर चलता हूं। उम्मीद है इतनी चीज आपको समझ में आई होगी। अभी तक मैंने केवल स्लोप और इंटरसेप्ट डिस्कस किया है, रेखा का ढाल डिस्कस किया है और रेखा का अंतःखंड डिस्कस किया है मैंने, और आगे के गणित में मैं आपको लेके चलूंगा। अब अपन डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ लाइन के बारे में, ठीक है। उम्मीद है समझ में आया होगा, उम्मीद है समझ में आया होगा। एक बच्चा रो रहा है संडे वाली पीडीएफ नहीं है, संडे वाली पीडीएफ नहीं है, तो रोता रहे भाई, अब मैं तेरे लिए क्या बोलूं, क्योंकि यार मैं बार बार बच्चों को डांटने की कोशिश तो नहीं करता हूं, लेकिन वो बच्चे जब घोचा करते हैं ना पढ़ाते टाइम, है मतलब बच्चे को चाहिए संडे वाली पीडीएफ तो पहले देखेगा वो, इस क्लास को देखने से पहले वो संडे वाली पीडीएफ देखेगा, क्योंकि उसको जरूरत अभी है। चलो जी आगे चलते हैं। अब अपन डिस्कस करते हैं टाइप्स ऑफ लाइन के बारे में। दो लाइनों की जो इक्वेशन होगी वो आपके पास अलग-अलग जो टाइप से होगी वो किस किस टाइप से होगी और इंटरसेप्ट वगैरह कैसे कैलकुलेट करते हैं, सारी चीज़ें मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। तो पहली जो आपके पास लाइन की इक्वेशन है वो है आपके पास जनरल फॉर्म। क्या है? जनरल फॉर्म। जनरल फॉर्म का मतलब आपके पास है व्यापक समीकरण। जनरल फॉर्म का मतलब है आपका व्यापक समीकरण। तो लाइन की जो इक्वेशन आपके पास है, व्यापक रूप में लाइन की जो इक्वेशन होती है वो होती है आपकी ए एक्स प्लस का बी वाई प्लस का आपके पास C equal to zero. A x plus B Y plus C बराबर आपके पास जीरो, इसको बोलते हैं व्यापक रूप में रेखा का समीकरण, व्यापक रूप में रेखा का समीकरण। ठीक है, उम्मीद है इतनी चीज आपको समझ में आई होगी। व्यापक रूप में रेखा का समीकरण ए एक्स प्लस का बी वाई प्लस सी बराबर आपका जीरो। चलो जी दूसरी रेखा की मैं बात करता हूं। आपके पास अलग-अलग टाइप की रेखाएं हो सकती है यार, है अलग-अलग टाइप की रेखाएं हो सकती है, है? <laughs> हाँ, अलग-अलग टाइप की रेखाएं हो सकती है। दूसरा आपके पास है स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म। क्या है? Slope intercept form. Slope intercept form, slope intercept form का मतलब है कि ढाल अंतःखंड रूप, ढाल अंतःखंड रूप, ढाल और अंतःखंड जो रूप आपके पास है उस रूप में रेखा का समीकरण। ठीक है, वो क्या होता है? ढाल और अंतःखंड में क्या दिया हुआ होता है? ढाल और अंतःखंड के अंदर बेटा एक चीज मैं आपसे ये कहूंगा कि अभी यहां पर थोड़ा सा जिस टाउन के अंदर हम रहते हैं, जहां पे स्टूडियो का सेटअप है, उस टाउन के अंदर कल शाम को पाँच बजे के बाद में लाइट, अ, जो इलेक्ट्रिसिटी पावर आया है वो थोड़ी देर के लिए आया है। ठीक है, तो हमारा जो इन्वर्टर का बैटरी बैकअप है वो हालांकि दो तीन घंटे तो रहता है, तो वो क्लासें तो निकल गई है। तो हो सकता है कि, अ, अगर पावर नहीं आता है तो आपको कुछ क्लासेस मिस करनी पड़ जाए, ऐसा हो सकता है। अगर होगा तो आपको इन्फॉर्म हम कर देंगे। ठीक है, चलो जी, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म क्या होगी जरा समझना। स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म के अंदर जो लाइन की इक्वेशन होती है y बराबर क्या होता है, mx प्लस का c होता है। क्या होता है, y बराबर mx प्लस सी होता है। अब यहाँ पर m जो आपके पास होता है, m, m जो होता है वो तो किसको डिनोट करता है, स्लोप को। M किसको डिनोट करता है, स्लोप को। और ये जो c होता है आपके पास, c ये होता है intercept on, intercept on y axis, intercept on y axis. हमेशा फिक्स होता है ये कि जब भी स्लोप और इंटरसेप्ट फॉर्म में कोई लाइन की इक्वेशन होगी, y बराबर mx प्लस सी, इसको बोलते हैं स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में लाइन की इक्वेशन। और इस लाइन की इक्वेशन में इस y की सिंगल पावर का कोफिशिएंट होने पर और बाकी टर्म को उधर ट्रांसफर कर दिया जाए तो x की सिंगल पावर का कोफिशिएंट तो होता है स्लोप, और जो कांस्टेंट बचता है वो क्या होता है, intercept on y axis, intercept on y axis. ये वाली चीज गांठ बांध लेना बेटा, गांठ बांध लेना, ये वाली चीज काफी इंपॉर्टेंट है। वो इंपॉर्टेंट इस वजह से है, ये वाली चीज के बारे में बता रहा हूं मैं, ये वाली चीज, ये सी, ये क्यों? क्योंकि बच्चों को दे दिया जाता है कि इंटरसेप्ट एक्स एक्सिस पर, मतलब बच्चा कुछ भी हो लिख देता है इसके अंदर। तो बेटा ध्यान रखना कि जब वाई एक्सिस का इंटरसेप्ट गिवन हो ना तो ही आप यहाँ पे लिखोगे, अदरवाइज नहीं लिखोगे। चलो एक नमूना दिखाता हूं आपको, उसके बाद में अपन आगे चलते हैं कि ये इंटरसेप्ट, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म कैसे कैसे कहां कहां काम आती है। जैसे बच्चा आपको ऐसा दे रखा है दो एक्स माइनस का तीन वाई प्लस आपका है चार बराबर जीरो, ये लाइन आपको गिवन है। आपको क्या पूछ लिया, इस लाइन की इक्वेशन के अंदर एक तो आपको क्या पूछ लिया, स्लोप पूछ लिया, दूसरा इसके अंदर जो आपको पूछ लिया वो पूछ लिया इंटरसेप्ट पूछ लिया। एक तो स्लोप पूछ लिया और आपको इंटरसेप्ट पूछ लिया। तो ऐसे केस में क्या करेंगे बेटा, जब स्लोप और इंटरसेप्ट अगर आपसे पूछ लिए जाएं तो हालांकि मैं इनके दोनों तरीके बताऊंगा आपको, आगे जैसे जैसे आप पढ़ने की कोशिश करोगे वैसे वैसे आपको आ जाएगा, है ना। चलो जी, कि ऐसे केस में आप लाइन की जो इक्वेशन है आप y बराबर mx प्लस सी के अंदर इसको कन्वर्ट करिए। Y बराबर mx प्लस सी में जब आप इसको कन्वर्ट करने जाओगे तो y वाली टर्म को एक साइड ट्रांसफर कर दो, तो ये आ जाएगा आपका थ्री वाई बराबर आपका कितना आ जाएगा टू एक्स प्लस का क्या आ जाएगा फोर। अगर आप थ्री का इधर डिवाइड करते हैं तो y बराबर आपके पास कितना आ जाएगा two upon three into x plus four upon three, ये आपके पास आया। तो बेटा ये जो y की सिंगल पावर, y की सिंगल पावर का कोफिशिएंट वन, y का कोफिशिएंट वन होने के बाद में ये जो x का कोफिशिएंट होता है वो तो होता है m की वैल्यू, और ये जो आपके पास कांस्टेंट होता है ये होता है c की वैल्यू। और एक चीज हमेशा ध्यान रखना, ये जो c होता है इंटरसेप्ट होता है y एक्सिस पर इंटरसेप्ट। डायग्राम कैसे बनाते हैं, इसका डायग्राम आपका इस तरीके से बन जाएगा, इस तरीके से आपका इसका डायग्राम बन जाएगा कि सर आपने कैसे बना दिया। बेटा एक चीज मैं आपको कहूंगा कि ये जो m होता है, m का मतलब होता है स्लोप, और स्लोप जो बनता है, जो स्लोप जो ढाल होता है वो बनता है एंगल के अकॉर्डिंग। मैंने आपको स्टार्टिंग के अंदर बताया कि ये जो m होता है, m अगर आपके पास ग्रेटर देन जीरो होता है, m लेस देन जीरो हो सकता है, m बराबर जीरो हो सकता है, और m आपके पास इनफाइनाइट हो सकता है इस केस में।
अगर आपके पास m is greater than zero होता है तो एंगल कौन सा बनता है? एक्यूट एंगल। अब आप देख लो कि ये जो एंगल आपका है वो क्या एक्यूट एंगल है या ऑब्ट्यूस है, न्यून कोण है कि अधिक कोण है। जब m पॉजिटिव होता है तो एंगल कौन सा बनता है? एक्यूट। जब m लेस देन जीरो बनता है तो एंगल कौन सा बनता है कि सर वो बनता है ऑब्ट्यूस बनता है। ऑब्ट्यूस का मतलब अधिक कोण, अधिक कोण आपके पास बनेगा। अगर मान लो कि m लेस देन जीरो होता है इसी केस में तो अधिक कोण बन जाता, ठीक है। M बराबर अगर आपके पास जीरो है तो लाइन जो पैरेलल होगी वो किसके होगी? एक्स एक्सिस के पैरेलल होगी। अगर m बराबर इनफाइनाइट हो तो लाइन आपके पास y एक्सिस के पैरेलल होगी। आ गई क्या बात समझ में? Y एक्सिस के पैरेलल होगी। अब आप आराम से बता सकते हो इसके के, है ना, इसके केस में कैसे बताया जाता है वो मैं आपको इस तरीके से सिखाता हूं। आप एक चीज ध्यान रखो, दो चीजों का ध्यान रखना है आपको, एक तो m का और एक इसका c का। M और c दो चीजों का ध्यान रखना है। जो ग्राफ सीखना चाहते हो ना वो देख लो ध्यान से। M और c दो का ध्यान रखना है। पहले बात करूं मैं c की। अगर आपके पास ये c पॉजिटिव होता है, c पॉजिटिव होता है तो लाइन y एक्सिस को ऊपर से कट करेगी, लाइन y एक्सिस को ऊपर से कट करेगी। C ग्रेटर देन जीरो होता है तो लाइन y एक्सिस को ऊपर से कट करेगी। अगर c लेस देन जीरो होता है तो लाइन जो होगी वो y एक्सिस को नीचे से कट करेगी, लाइन y एक्सिस को नीचे से कट करेगी। अगर c बराबर आपके पास जीरो है तो लाइन y एक्सिस को कट नहीं करेगी, लाइन y एक्सिस को कट ही नहीं करेगी। और m की बात मैंने आपको बता दी। चलो जी, कुछ मैं ग्राफ आपको दिखाता हूं। कुछ ग्राफ देखो आप, m और c वाले जो ग्राफ है वो आपके कैसे बनते हैं। जैसे बेटा मैंने आपको ऐसा बोल दिया, पहला graph m is greater than zero और c is greater than zero, ये मैंने आपको बोल दिया। M is greater than zero, c is greater than zero, समझना। M is greater than zero, c is greater than zero. M greater than zero का मतलब एंगल कौन सा बनेगा, समझो यहां से कि m ग्रेटर देन जीरो में सर आपने एंगल कौन सा बताया, एक्यूट। एक्यूट का मतलब न्यून कोण बनाया। और c ग्रेटर देन जीरो का मतलब y एक्सिस को कहां से काटेगी, ऊपर से काटेगी। तो ग्राफ बन जाएगा आराम से कि सर न्यून कोण बनाना है और ऊपर से काटना है। ऊपर से काटेगी तो लाइन यहां से जाएगी और न्यून कोण बनेगा तो लाइन आपके पास ऐसी आनी चाहिए, यहां से अधिक कोण बनता है और इधर से आएगी तो आपके पास न्यून कोण बनेगा। तो आपको क्या बनाना है, न्यून कोण बनाना है। न्यून कोण बनाने के लिए, एक्यूट एंगल आपको बनाने के लिए जो लाइन है वो आपको इधर से गुजारनी पड़ेगी, क्योंकि ये जो थीटा बनता है वो आपका क्या बनना चाहिए, वो आपका जीरो से नाइन्टी के बीच में बनना चाहिए। बोलो समझ में आया, आया क्या समझ में? ठीक है, चलो जी दूसरी चीज, दूसरा अगर मैं आपको ये कहूं कि सर अगर m ग्रेटर देन जीरो है लेकिन अगर c लेस देन जीरो आ जाए तब कैसे बढ़ाएंगे? M ग्रेटर देन जीरो है लेकिन c लेस देन जीरो आ जाए, m ग्रेटर देन जीरो का मतलब दोनों की मीनिंग समझो आप तो उसके according. m ग्रेटर देन जीरो का मतलब सर एंगल कौन सा, एक्यूट है, न्यून कोण बनेगा।
और c less than zero इसका मतलब y x को नीचे से काटेगा, y x को नीचे से, ये जो है c greater than zero में y axis को ऊपर से काटेगा, y axis को नीचे से काटेगा और न्यून कोण बनाएगा। तो आप देख लो कि एंगल आपके पास ये रहा जीरो कोमा जीरो, ये y axis को नीचे से काट दिया तो c less than zero हो गया, और ये जो थीटा आपके पास है वो न्यून कोण तब बनेगा जब आपके पास लाइन ऐसी होगी। बोलो आया क्या समझ में, क्लियर हुआ बेटा? ठीक है, हाँ। एक्यूट एंगल का मतलब एंगल समझो भाई, दो केस में एंगल बनते हैं, एक तो न्यून कोण एक अधिक कोण। तो न्यून कोण की कंडीशन के अंदर लाइन आपके पास ऐसी हो सकती है, ऐसी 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 लाइनें होगी, ये होगी एक्यूट एंगल के केस में। और ऑब्ट्यूस एंगल जहां पे एम आपके पास लेस देन जीरो होगा उस केस के लाइनें आपके पास ऐसी आएगी, लाइनें आपके पास ऐसी ऐसी आएगी। बोलो समझ में आया बेटा? ठीक है, चलो जी। अब अगर मैं आपको ये कहूं चौथा केस अपन चलते हैं, फोर्थ केस के अंदर अगर मैं ऐसा लिखूं m less than zero और अगर मैं लिखूं c less than zero, ये कॉन्सेप्ट बनाने के लिए करा रहा हूं बेटा, m less than zero c less than zero. अगर m आपके पास लेस देन जीरो है तो सर एंगल कौन सा बनेगा, एंगल बनेगा आपका ऑब्ट्यूस। क्या बनेगा, ऑब्ट्यूस एंगल। और c less than zero है इसका मतलब y axis को किधर से काटेगी, नीचे से काटेगी, किधर से, नीचे से। तो जरा समझते हैं ऑब्ट्यूस एंगल और नीचे से काटना। ऑब्ट्यूस एंगल मैंने आपको बता दिया था सर, ऑब्ट्यूस एंगल के केस में लाइनें ऐसी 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 आती है, तो आपको लाइन बनानी है, नीचे से काटना है, ऐसी बनानी है, तो जो लाइन आपके पास बनेगी वो ऐसी बन जाएगी। आया समझ में? ठीक है, ये समझ में आया होगा। चलो जी आगे चलते हैं। ये थर्ड केस, फोर्थ केस के अंदर अगर मैं कहूं आपके पास m तो आपके पास m तो आपके पास लेस देन जीरो है। अच्छा मैंने m less than zero है और c आपका ग्रेटर देन जीरो है, अगर ऐसा केस मैंने लिखा m less than zero c greater than zero, m less than zero c greater than zero, ठीक है, समझो m less than zero का मतलब एंगल कौन सा होगा, ऑब्ट्यूस एंगल। क्या ऑब्ट्यूस एंगल, अधिक कोण। C greater than zero इसका मतलब y axis को किधर से काटेगी, ऊपर से, y axis को ऊपर से काटेगी और एंगल होगा आपका ऑब्ट्यूस एंगल। तो लाइन जो आपके पास बनेगी वो कैसे बनेगी, ऑब्ट्यूस एंगल वाले ऐसे आते हैं ऐसे, और ऊपर से काटनी चाहिए तो लाइन जो आपके पास बनेगी वो ऐसे। ये एंगल देख लो क्या है, थीटा जो यहाँ पे दिख रहा है वो 90 से ज्यादा दिख रहा होगा आपको। बोलो आया क्या समझ में? ऑब्ट्यूस का मतलब है अधिक कोण, ऑब्ट्यूस का मतलब क्या है, अधिक कोण। तो ये वाली गणित आपके समझ में आ गई होगी कि कैसे अपन कैलकुलेट करते हैं, इनको कैसे कैलकुलेट किया जाता है। आया समझ में, है ना? चलो जी आगे चलता हूं मैं, आगे वाला, आगे वाले चीज डिस्कस करते हैं, ठीक है।
चलो जी <clears throat> हाँ जी आगे चलते हैं। आगे हालांकि इसके अंदर बहुत सारे केसेस और हो सकते हैं। चलो जी और बना देता हूँ। एक केस आपका ऐसा है कि अगर मान लो कि मैं लिखूं m is greater than c बराबर जीरो, ऐसा हो। एक केस और बना देता हूं, अगर m लेस देन जीरो हो और c बराबर आपका जीरो है। बेटा c बराबर जीरो के केस में लाइन हमेशा मूल बिंदु से गुजरती है। c बराबर जीरो के केस में लाइन हमेशा मूल बिंदु से गुजरती है और m ग्रेटर देन जीरो है मतलब एंगल कौन सा बनेगा, एक्यूट एंगल। और c बराबर जीरो का केस क्या है, मूल बिंदु से गुजरना। तो ये देखो एंगल एक्यूट बन गया और c बराबर जीरो मतलब मूल बिंदु से गुजर गई। M लेस देन जीरो का मतलब अधिक कोण बनेगा और रेखा कहां से गुजरेगी, मूल बिंदु से। ये जो एंगल आपका बना वो अधिक कोण बन गया, ऑब्ट्यूस एंगल बन गया। आया समझ में? ठीक है, चलो जी हाँ भाई इतनी चीज आपको समझ में आ गई होगी कि ये जो ग्राफ हम बनाते हैं स्लोप और इंटरसेप्ट फॉर्म में ध्यान रखने की बात क्या है कि जो c हम लिखते हैं वो y एक्सिस का इंटरसेप्ट होता है। क्या होता है, y एक्सिस का इंटरसेप्ट होता है। ये वाली चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। Y एक्सिस का इंटरसेप्ट है, ये वाली चीज आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। चलो जी आगे मैं लेकर चलता हूं आपके पास। आगे वाली जो फॉर्म आपके पास है वो है वन पॉइंट फॉर्म। क्या है, वन पॉइंट फॉर्म। और वन पॉइंट फॉर्म बहुत ही मजेदार है, लाइन की इक्वेशन के लिए जरूरी है। वन पॉइंट फॉर्म मतलब एक बिंदु रूप। ऐसे केस में आपको एक पॉइंट गिवन होता है, एक पॉइंट गिवन होता है और लाइन का स्लोप गिवन होता है। मान लो कि आपको ऐसा दे दिया कि ये जो लाइन है x one comma y one से तो पास होती है और इस लाइन का जो स्लोप है वो क्या दे दिया आपको, m दे दिया। तो लाइन की इक्वेशन बताओ, तो इस केस में लाइन की इक्वेशन होगी y minus y one equal to m into x minus x one. क्या होगा, y minus y one equal to m into x minus x one. ये आपके पास सिंगल पॉइंट से पास होने वाली और m स्लोप वाली लाइन की इक्वेशन होगी। एक नमूना देखो इसी के बेस पर, आपको ऐसा बोल दिया, आपको ऐसा बोल दिया, एक लाइन का जो ढाल है, एक लाइन का जो ढाल है वो तो है आपके पास दो और रेखा दो कोमा तीन से होकर गुजरती है, रेखा दो कोमा तीन से होकर गुजरती है, तो आप उस लाइन की इक्वेशन बनाइए, वो आपके पास लाइन की इक्वेशन कैसे बनेगी जरा समझना। M आपको दे रखा है और एक पॉइंट दे रखा है, तो ऐसे केस में m और पॉइंट की वैल्यू रख दो। क्या होगा कि sir y minus three, y minus y one और m x minus x one, और एक्स वन की वैल्यू कितनी है टू। आप जब सोल्व करोगे y minus three equal to two x minus आपका फोर, इसको इधर ट्रांसफर कर दो, y बराबर आपका टू एक्स और माइनस वन, ये आपके पास इस लाइन की इक्वेशन आ जाएगी। y बराबर two x minus one, y बराबर टू एक्स माइनस वन, इस क्वेश्चन, अ, का आपके पास आंसर आ जाएगा। बेटा अगर इसी क्वेश्चन में आपको मैं ऐसा और पूछ लूं अगर y axis का इंटरसेप्ट बताओ तो कमेंट करिएगा बेटा, क्या आपके पास इस क्वेश्चन का आंसर आ सकता है। इसमें बताओ y axis का इंटरसेप्ट क्या आएगा, y axis का इंटरसेप्ट क्या आएगा, m क्या आएगा और y, m तो आपको दे रखा है ऑलरेडी, m बराबर आपको क्या दे रखा है, टू दे रखा है। आपको अगर मैंने पूछ लिया y axis का इंटरसेप्ट क्या होगा तो आप क्या बताओगे कि सर लाइन की इक्वेशन होती है y बराबर एम एक्स प्लस का c होती है। लाइन की इक्वेशन y बराबर एम एक्स प्लस सी, आप जब इससे कंपैरिजन करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि c बराबर क्या है आपका माइनस वन है। Y axis पर जो इंटरसेप्ट है वो क्या है, माइनस वन। बेटा एक बार इसका ग्राफ बनाते हैं, ग्राफ कैसे कि m आपके पास जो आया है सर वो क्या आया, पॉजिटिव। M आपके पास आया पॉजिटिव। जब m आपके पास पॉजिटिव आया इसका मतलब एंगल कौन सा बनेगा, एक्यूट एंगल। क्या बनेगा, एक्यूट एंगल। C बराबर माइनस वन, इसका मतलब y x को किधर से काटेगी, y x को नीचे की साइड से काटेगी। कहां से, माइनस वन इकाई दूरी पर बना देते हैं। C बराबर माइनस वन है तो C तो y axis का इंटरसेप्ट होता है, ये क्या आ जाएगा जीरो कोमा माइनस वन, यहां से काटेगी और एंगल कौन सा बनेगा, एक्यूट, और एक्यूट मतलब न्यून कोण बनेगा, तो लाइन ऐसी। तो आपके पास इस लाइन का जो ग्राफ आएगा कुछ ऐसा ऐसा आएगा, इस लाइन का ग्राफ आपके पास कुछ ऐसा ऐसा आएगा। आ गया होगा समझ में। चलो जी एक और क्वेश्चन में आपको घुमाते हैं, उसके बाद में हम आगे चलते हैं। चलो जी यहां तक की चीज समझ में आई बेटा, यहां तक की चीज समझ में आई होगी, बिल्कुल सीधी सी चीज है यार। एम ग्रेट एम बराबर आपके पास टू है, एम अगर पॉजिटिव हो तो बनेगा एक्यूट एंगल, न्यून कोण बनाना जीरो से नब्बे के बीच में, एक्स एक्स और लाइन के बीच में जीरो से नब्बे के बीच में, ठीक है। और सी बराबर अगर नेगेटिव है तो नीचे से काटेगी वाई एक्स को। चलो जी अब इसी के केस में एक और क्वेश्चन, एक और नमूना जो आपको परेशान करेगा वो मैं आपको बताता हूं। एक ऐसी लाइन का समीकरण आप ज्ञात करो, एक ऐसी लाइन की इक्वेशन कैलकुलेट करो जिसका स्लोप मतलब ढाल जो आपके पास है वो तो है तीन इकाई, ढाल तो है तीन इकाई, और एक्स एक्सिस का जो इंटरसेप्ट है, एक्स एक्सिस का आंसर देना किसी बच्चे को अगर आता है तो एक्स एक्सिस का जो इंटरसेप्ट है मतलब जो अंतःखंड है वो है आपका चार इकाई। एक्स एक्सिस का इंटरसेप्ट है चार इकाई और ढाल आपके पास कितना है, तीन इकाई है। तो आप उस लाइन की इक्वेशन बताओ फटाफट क्या होगी। एक ऐसी लाइन की इक्वेशन जिसका ढाल तो आपके पास कितना है, तीन इकाई है, और जिसका एक्स एक्स का जो अंतःखंड है, एक्स एक्स का जो अंतःखंड है वो कितना है सर, वो है आपका चार है। एक्स एक्स का अंतःखंड आपके पास कितना है, चार है। फटाफट से बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। कि सर आपने तो हमारे को घुमा दिया, क्योंकि जब बच्चा आपको ढाल और अंतःखंड दे रखा होता है तो आप केवल डायरेक्ट लॉजिक वही लगाते हो, डायरेक्ट बच्चे लॉजिक यही लगाते हैं। और y बराबर आपको ढाल दे रखा है कितना, तीन एक्स, और अंतःखंड कितना दे रखा है, चार। ये वो बच्चे करते हैं जिनका कॉन्सेप्ट अधूरा होता है और गलत करके आते हैं एग्जाम में। Y बराबर तीन एक्स प्लस चार जिस बच्चे ने आंसर दिया उनका सरासर गलत है।
क्यों? क्यों यहाँ पर जो मैं सी लिखता हूं ना, यहाँ पे जो सी लिखता हूं वो क्या होता है, वो होता है वाई एक्सिस का इंटरसेप्ट होता है, वाई एक्सिस का इंटरसेप्ट। जबकि सर मैंने यहां पर क्या दे दिया आपको, एक्स एक्सिस का इंटरसेप्ट, एक्स एक्सिस का अंतःखंड मैंने आपको दिया है। तो ऐसे केस में जरा आप ध्यान रखा करो, जब आपको अंतःखंड एक्स अक्ष का दे दिया, इसका मतलब क्या बोला है, इसका मतलब ये बोला है एक्स एक्स पर चार इकाई दूरी पर काटता है। जब एक्स एक्स को चार पे काटेगा, इसका मतलब ये पॉइंट कौन सा होगा, चार कोमा जीरो। और इसका ढाल देख लो, ढाल क्या है, पॉजिटिव है, और ढाल अगर पॉजिटिव है तो इसका जो ग्राफ बनेगा, ग्राफ तो ऐसा बनेगा। अब आपको देखो किसकी वैल्यू पता चल गई, एम की वैल्यू पता चल गई, एक पॉइंट पता चल गया। जब एम की वैल्यू पता चल गई, पॉइंट पता चल गया, तो लाइन की जो इक्वेशन लिखते हैं वो इस तरीके से लिखी जाती है, y minus y one equal to m x minus x one. ये आपके पास लाइन की इक्वेशन लिखी जाती है। आई क्या बात समझ में? तो यहां पर अगर हम पॉइंट रखते हैं, y माइनस वाई वन की वैल्यू तो क्या है, जीरो, m की वैल्यू कितनी, थ्री एक्स माइनस आपका फोर। इसका मतलब बेटा जो लाइन आपके पास आ जाएगी वो कितनी आएगी, लो जी लाइन आपके पास एक्चुअल के अंदर ये वाला जो आपके पास आंसर आएगा वो राइट आएगा, y बराबर थ्री एक्स माइनस बारह। बोलो आया क्या समझ में? अरे समझ में आया कि नहीं? गलती कहाँ पे करते हो वो मैंने बता दी है, ध्यान रखना एक्स एक्स का ही अंतःखंड होना चाहिए। अगर एक्स एक्स का अंतःखंड नहीं, सॉरी वाई का ही होना चाहिए, अगर वाई का नहीं है तो आप इस तरीके से क्वेश्चन को कर लेना, वन पॉइंट फॉर्म में लाइन की इक्वेशन से आप क्वेश्चन कर लेना। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ बच्चा? यहां तक की चीज समझ में आ गई क्या, है ना? चलो जी आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। तो ये वन पॉइंट फॉर्म मैंने बता दी है, अगली फॉर्म पे मैं आपको लेकर चलता हूं। समझ में आ गया होगा, स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं है अभी आपको। आप केवल, अ, ये मैंने टेलीग्राम चैनल बता रखा है, team space R S sir, search करिएगा टेलीग्राम पे और हम मिल जाएंगे आपको, वहां से ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी, है ना। चलो जी, हाँ जी <clears throat> आगे चलते हैं। आगे जो आपके पास शायद फोर्थ फॉर्म की मैं बात करूंगा और वो है आपके पास टू पॉइंट फॉर्म। क्या है? Two point form, two point form. और इस फॉर्म में क्या दे रखा होगा आपको, दो पॉइंट दे रखे होंगे, टू पॉइंट फॉर्म, दो पॉइंट आपको दे रखे होंगे। मान लो कि जब आपको दो पॉइंट दे दिए, अब आपके पास केवल ढाल की कमी है, दो पॉइंट आपको दे दिए इस लाइन के ऊपर, एक है आपके पास x one comma y one और एक आपके पास क्या है x two comma y two. क्या है x one comma y one और x two comma y two, दो पॉइंट दे दिए। तो सर हम पहले जो वन पॉइंट फॉर्म में लिखते थे ना, वो तो इस तरीके से लिखा जाता था, ऐसा वन पॉइंट फॉर्म में तो ऐसा लिखते थे y माइनस वाई वन और equal to m x minus x one. Sir ये तो हम इस तरीके से लिखते थे, लेकिन जब इस केस में तो सर स्लोप गिवन होता था, लेकिन इस केस में स्लोप गिवन नहीं है, तो ऐसे केस में ध्यान क्या रखेंगे, स्लोप निकालेंगे। दो पॉइंटों से स्लोप कैसे निकालेंगे कि सर ये होता है y two minus y one upon x two minus x one. ये हम स्लोप निकालना जानते हैं सर, आपने स्टार्टिंग में बता दिया था कि दो पॉइंटों से स्लोप निकालते हैं, y two minus y one upon x two minus x one से निकालते हैं, ठीक है। तो आप ये वाली वैल्यू यहाँ पे रख दो m की जगह, तो आपके पास क्या आ जाएगा, y minus y one equal to y two minus y one upon x two minus x one और into x minus x one. लो जी, इसको बोलते हैं टू पॉइंट फॉर्म में लाइन की इक्वेशन। जब आपको कोई भी दो पॉइंट अगर पता हो, कोई भी दो पॉइंट अगर आपको पता हो, तो अपन लाइन की जो इक्वेशन लिखेंगे वो इस तरीके से लिखेंगे, ठीक है। आपको डायरेक्टली दो पॉइंट गिवन होंगे, लेकिन घुमा फिरा के भी क्वेश्चन आते हैं, मैं सारे बताऊंगा आपको कि घुमा फिरा के जो क्वेश्चन इसके बनते हैं वो क्वेश्चन किस तरीके से बनते हैं, ठीक है। चलो जी <laughs> अच्छा ठीक है बेटा, ये आपके पास। चलो जी, एक इसका नमूना लिखा दिया जाए। नमूना समझना कि नमूना आपके पास क्या होगा। इसका नमूना आपको ऐसा दे रखा है कि एक पॉइंट दे दिया, दो कोमा तीन दे दिया एक तो पॉइंट, और एक पॉइंट दे दिया आपका माइनस का दो कोमा जीरो। ये आपके पास दो पॉइंट है और इन दोनों पॉइंटों से पास होने वाली लाइन की इक्वेशन आपको निकालनी है, ठीक है। इस इन दोनों पॉइंटों से पास होने वाली लाइन की इक्वेशन तो वो कैसे निकालेंगे, बिल्कुल सीधी सी बात है, आप चाहे जिसको मान सकते हो एक्स वन वाई वन, कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका मतलब आपके पास y minus y one, y minus तीन बराबर y two minus y one upon x two minus x one, minus two minus two और x minus x one, ये आपके पास आ जाएगा, ठीक है। तो सोल्व करोगे तो क्या आएगा आपके पास, y minus three equal to minus three upon minus four और x minus two, ये इसका इससे कैंसिल, फोर से क्रॉस मल्टीप्लाई अगर आप करोगे तो फोर वाई माइनस आपका twelve equal to three x minus का सिक्स, सबको उधर ट्रांसफर कर दो तो थ्री एक्स माइनस का फोर वाई और उधर अगर आप ट्रांसफर करोगे तो प्लस का सिक्स इक्वल टू जीरो, तो ये आपके पास एक लाइन की इक्वेशन आ जाएगी। आया क्या समझ में, है ना? चलो जी बहुत बढ़िया भाई, तीन एक्स माइनस का चार वाई प्लस छः बराबर आपका जीरो। चलो जी, एक और फॉर्म आपके पास टॉप मोस्ट फॉर्म में से आती है, उसके बाद में मैं कुछ क्वेश्चंस आपको कराऊंगा कॉन्सेप्ट बढ़िया करवाने के लिए। अगली फॉर्म के ऊपर जाते हैं और ये है आपके पास इंटरसेप्ट फॉर्म, और अब तक की सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्म आपके पास यही है, इंटरसेप्ट फॉर्म। इंटरसेप्ट फॉर्म क्या होती है समझने की कोशिश करना। इंटरसेप्ट का मतलब होता है अंतःखंड। इंटरसेप्ट का मतलब क्या होता है, अंतःखंड। अंतःखंड रूप में रेखा का समीकरण आपका क्या होगा, और इससे न जाने कितने सारे क्वेश्चन बनते हैं। अब तक का सबसे टॉप मोस्ट जो लाइन की फॉर्म है ना वो यही है, इंटरसेप्ट फॉर्म है, ठीक है। इंटरसेप्ट फॉर्म समझना क्या होता है कि सर इंटरसेप्ट फॉर्म में लाइन की जो इक्वेशन होती है वो ये होती है एक्स अपॉन ए प्लस का वाई अपॉन बी और बराबर आपका क्या होता है one. X upon A plus Y upon B बराबर क्या होता है, वन होता है।
यहाँ पर जो x के नीचे लिखा हुआ होता है, x के नीचे, x के यहाँ पर कोफिशिएंट अगर वन हो और ये जो आपके पास नीचे लिखा हुआ होता है वो होता है आपका intercept on x axis, intercept on x axis, x x पे काटा गया अंतःखंड, एक्स एक्स पे काटा गया अंतःखंड। यहाँ पे y के गुणा में वन हो और यहाँ पे पॉजिटिव साइन हो तो ये जो b आपका होता है ना, b ये होता है आपके पास intercept on y axis, intercept on y axis, ठीक है। तो ये आपके पास चीज होती है, x की सिंगल पावर के नीचे x x का इंटरसेप्ट होता है, y की सिंगल पावर के नीचे y x का इंटरसेप्ट होता है। कि सर आपने पहले भी तो इंटरसेप्ट इंटरसेप्ट बोला था, कुछ ऐसा सुनाई दिया था, वो बोला किसमें था कि सर वो बोला था आपका y बराबर mx प्लस सी के अंदर, y बराबर mx प्लस सी के अंदर बोला था। लेकिन यहाँ पर अपन जो एक इंटरसेप्ट की ही बात करते थे, यहाँ पर ओनली क्या होता था, यहाँ पर होता था सिंगल इंटरसेप्ट। क्या होता था? सिंगल इंटरसेप्ट होता था ओनली, y x का ही होता था। जबकि यहाँ पे x का भी होता है और y का भी होता है। जब x x का और y x का दोनों के इंटरसेप्ट होते हैं तब आपको ये वाली फॉर्म काम में लेनी है। जब आपको ओनली y x का दे रखा हो तब ये वाली फॉर्म आपको काम में लेनी है। अदरवाइज मैं आपको ऐसे लॉजिक बताऊंगा, जब आपको ऐसे लॉजिक बताऊंगा ये मान के चलो कि आपको इन सब की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। भगवान की दया रही तो अपन सबको सही सही है ना करवा देंगे। इसका डायग्राम कैसे बनता है, इसका जो डायग्राम बनता है वो इस तरीके से बनता है। हाल फिलहाल जो डायग्राम एक बनता है, इंटरसेप्ट एक्स अक्ष का क्या होगा, यहां से यहां तक का एक्स अक्ष का इंटरसेप्ट, और यहां से यहां तक जो होगा वो क्या होगा आपका वाई एक्स का इंटरसेप्ट होगा। ये मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था, ठीक है। कैसे कन्वर्ट करते हैं अब बच्चा, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं ना वो बहुत ही कमाल के क्वेश्चन बनते हैं। ये जो आपके पास बना है इस फॉर्म से बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बनते हैं, वो मैं आपको बना के बताता हूं कि कैसे आपके पास इसके फॉर्म के क्वेश्चन बनते हैं। जरा देखना, ये नमूना मत समझना, इसकी प्रॉपर्टी समझ लेना। x अपॉन ए प्लस आपके पास y अपॉन बी बराबर आपका क्या दे रखा है वन। ये आपके पास एक इंटरसेप्ट है, अंतःखंड है, है ना। और इस इंटरसेप्ट फॉर्म में जो लाइन की इक्वेशन आपके पास बनती है वो आपकी ऐसी बनेगी। ये वाला पॉइंट तो जीरो कोमा जीरो, ये वाला जो पॉइंट आपका होता है वो होता है ए कोमा जीरो, और ये वाला जो पॉइंट होता है ये होता है आपका जीरो कोमा बी होता है। क्या होता है? जीरो कोमा बी होता है। तो आप ये देख चुके होंगे कि ये आपके पास क्या बना है, एक ट्राइंगल बना है। क्या बना है? एक ट्राइंगल बना है। सबसे पहली बात तो मैं आपको ये कर दूं कि अगर मैं इसका आपको एरिया पूछ लूं, अगर ये जो ट्राइंगल आपके पास है उसका एरिया क्या होगा, तो इसका एरिया क्या होगा, वो होगा आपके पास half into A into B. क्या होता है? Half A B.
अरे भाई साहब इतनी जो दूरी है ना आपके पास वो तो है ए इकाई, और इतनी जो डिस्टेंस है वो आपके पास क्या है, बी इकाई है। तो आप आराम से बता सकते हो कि जो ट्राइंगल बनेगा अक्षों के साथ में, जो अक्षों के साथ में जो ट्राइंगल बनेगा ये वाला ट्राइंगल, उस ट्राइंगल का एरिया क्या होगा, हाफ ए बी होगा। हाफ ए बी का मतलब क्या है, हाफ मतलब one by two into intercept on, intercept on, intercept on X axis, एक तो एक्स एक्सिस का इंटरसेप्ट और इनटू आपके पास intercept on Y axis, intercept on Y axis, मतलब दोनों का जो इंटरसेप्ट है उनको प्रोडक्ट कर दो और वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो आपके पास ये जो ट्राइंगल बनता है उस ट्राइंगल का एरिया आपके पास आ जाता है हाफ ए बी। बात आई समझ में। दूसरी बात, दूसरी बात, ये जो ट्राइंगल आपके पास बना है वो राइट एंगल ट्राइंगल है, यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनता है। अगर मैं पूछूं कि ये जो ट्राइंगल बनता है उसका ऑर्थो सेंटर बताओ, तो बच्चा कमेंट तो करो देखिए फटाफट से कि ऑर्थो सेंटर के बारे में कुछ पता है क्या आपको। ऑर्थो सेंटर का मतलब होता है लंब केंद्र। फटाफट से बताओ कि इसका लंब केंद्र क्या होगा, क्या होगा इसका लंब केंद्र। तीसरी बात मैं इसके अंदर करूंगा आपका सरकम सेंटर। सरकम सेंटर का मतलब है परि केंद्र। बताओ देखें इन दोनों के कोऑर्डिनेट आप बता सकते हो क्या, लंब केंद्र और परि केंद्र के निर्देशांक आपके पास क्या होंगे, है ना, लंब केंद्र, परि केंद्र। और चौथी बात मैं करूंगा आपके पास केंद्रक, और केंद्रक होता है आपका सेंट्रोइड। क्या होता है, सेंट्रोइड। चलो कमेंट करो फटाफट से क्या क्या बनेगा आपके पास, और ये इतनी सारी चीजें आपको समझ में आई या नहीं आई, बोलो फटाफट कि सर जहां पे 90 डिग्री बनता है ना, कोई भी ट्राइंगल हो 90 डिग्री वाला ट्राइंगल, और उस 90 डिग्री वाले ट्राइंगल में जहां पे 90 डिग्री बनता है उसी शीर्ष को बोलते हैं लंब केंद्र। तो ये वाला जो शीर्ष है ना सर, ये होगा आपका लंब केंद्र, क्या, जीरो कोमा जीरो। तो लंब केंद्र जो आपके पास आया, ऑर्थो सेंटर जो आपके पास आया, वो तो क्या आ गया आपके पास जीरो कोमा जीरो। दूसरी बात परिकेंद्र की, तो परिगत वृत्त का जो केंद्र है और कोई भी 90 डिग्री वाला जो ट्रायंगल होता है, समकोण त्रिभुज जो होता है, उसमें कर्ण का जो मध्य बिंदु होता है, हाइपोटेनियस का जो मिड पॉइंट होता है सर, उसी को हम क्या बोलते हैं, परिकेंद्र बोलते हैं। तो इसका मिड पॉइंट आपका क्या आ जाएगा, ए बाई टू और बी बाई टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ए बाई टू और बी बाई टू आ जाएगा। तीसरी बात सेंट्रोइड, केंद्रक, और केंद्रक सर बिल्कुल सिंपल है, केंद्रक अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ए अपॉन थ्री और बी अपॉन थ्री आपके पास आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ए अपॉन थ्री और बी अपॉन थ्री। बोलो आया क्या समझ में, बोलो ही आया क्या नहीं आया, इतना समझ में आया? हाँ जी, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। काफी बच्चों ने सारे क्वेश्चन का आंसर टाइप कर दिया। बहुत खुशी होती है जब ऐसे बच्चे क्लास में होते हैं, बहुत ही खुशी होती है जब ऐसे बच्चे क्लास में होते हैं। ठीक है, चलो जी, ये वाली बात आपको समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको आगे लेकर चलता हूं, इसके बेस पे जो और क्वेश्चन बनते हैं बेटा वो कैसे बनेंगे वो क्वेश्चन वो देख लेते हैं अपन, है ना। चलो जी, हाँ, इसका स्क्रीनशॉट चाहो तो ले सकते हो, अदरवाइज मैं आपको पीडीएफ दूंगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, वहां पे पीडीएफ अभी मिल जाएगा आपको, थोड़ी देर बाद में इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो आप सारी चीजें अपने नोट्स के अंदर मेंशन कर लेना चीजों को, ठीक है। चलो जी, एक और नमूना देखते हैं, इसी के बेस पे नमूना देखते हैं, नमूना क्या होगा, है ना। ऐसा अगर सर आपको ऐसा दे दिया, आपको ऐसा दे दिया कि ये आपके पास एक लाइन है टू एक्स प्लस का थ्री वाई और माइनस बारह बराबर आपका है zero, two x minus two x plus three y minus बारह बराबर आपके पास है जीरो, है ना, ऐसा है। तो आपको क्या बनाना है अक्षों के साथ, इस लाइन के सबसे पहली बात है एक तो निकालना है आपका अंतःखंड निकालना है। क्या निकालना है? अंतःखंड निकालना है, अंतःखंड निकालना इस द्वारा, इस रेखा के द्वारा अक्षों पर काटे गए अंतःखंड। दूसरा आपको क्या निकालना है, बनाए गए त्रिभुज अक्षों के साथ, अक्षों के साथ, अक्षों के साथ बनाए गए त्रिभुज का, अक्षों के साथ बनाए गए त्रिभुज का क्षेत्रफल, अक्षों के साथ में जो ट्रायंगल फॉर्म होगा उसका आपको क्या बताना है, एरिया, उसका क्या बताना है, एरिया। तीसरी बात, वही जो आपके पास ट्रायंगल बना है उसका आपको क्या बताना है, सरकम सेंटर बताना है, परिकेंद्र आपके पास क्या होगा वो बताना है। और एक आपको बताना है उसका केंद्रक, सेंट्रोइड। चलो जी बोलो फटाफट से, एक एक चीज को कमेंट कर दो बेटा, फटाफट से कमेंट कर दो। केंद्रक क्या होगा, अंतःखंड क्या होंगे। मैं आपको एक चीज बताऊं, जब भी आपके पास ऐसा कोई क्वेश्चन आता है, ऐसा कोई क्वेश्चन आता है, एक चीज अभी तो बहुत सारे बच्चे लाइव है, मैं एक चीज आपको बोल दूं बेटा कि 2:30 पीएम पर इस क्लास का जो कॉन्सेप्ट आपको करवाया उसमें मैं कॉन्सेप्ट के साथ में क्वेश्चन बहुत कम बता पाता हूं क्योंकि टाइम नहीं रहता इतना। दूसरी चीज, इसी क्लास का जो कॉन्सेप्ट का जो प्रैक्टिस क्लास है वो आपकी 2:30 पीएम पे आएगी, 2:30 पीएम पे। तो कई बच्चे तो ये सोचते हैं कि यार हमने तो कॉन्सेप्ट तो पढ़ ही लिया ना, कॉन्सेप्ट तो हमने पढ़ ही लिया। इस क्लास के अंदर 800 बच्चे लाइव, उस क्लास के अंदर 500 बच्चे लाइव, 300 बच्चे वो हैं जो केवल कॉन्सेप्ट पढ़ के ही एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं। तो ये भूल जाना बात कि कॉन्सेप्ट पढ़ने से एग्जाम कभी भी क्रैक नहीं हो सकता, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। वो 2:30 पीएम वाली जो क्लास है ना, जिसमें मैं क्वेश्चन करवाता हूं, उस क्वेश्चन के साथ में ऐसे शॉर्ट ट्रिक सिखाता हूं, वो मान के चलो कि जो आपके यहाँ पे नहीं हो पाते, ठीक है। तो ध्यान दे लेना, आगे अगर आपका नुकसान हो तो मुझे मत बोलना कि सर हमने, आपने हमारे को ऐसा नहीं सिखाया। तो जब भी इंटरसेप्ट अगर आपको निकालना हो सर, इंटरसेप्ट अगर आपको निकालना हो तो एक बार तो आप इसमें x बराबर जीरो कर दो। x बराबर जीरो करोगे, x बराबर जीरो पुट करने से y axis का इंटरसेप्ट आता है और y बराबर जीरो पुट करने से x axis का इंटरसेप्ट आता है। जब आप इसमें x बराबर जीरो करोगे तो y बराबर क्या आएगा, चार, और y की जो वैल्यू आती है यही होता है y axis का इंटरसेप्ट। तो y axis का इंटरसेप्ट कितना है, चार।
अगर मान लो कि मैं करता हूं y बराबर जीरो तो x axis का इंटरसेप्ट आएगा। y बराबर जीरो करने से x बराबर आएगा आपका छह और x axis का इंटरसेप्ट आपके पास छह आ गया और y axis का इंटरसेप्ट आ गया चार। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? इतना इतना समझ में आया बेटा? इतना समझ में आ गया? इंटरसेप्ट कैसे निकालते हैं हमेशा ध्यान रखना, इंटरसेप्ट निकालने के लिए एक बार x बराबर जीरो और एक बार y बराबर जीरो। अक्षों के साथ में बनाए गए त्रिभुज का एरिया डायरेक्ट होता है sir, formula half A B होता है, हाफ ए बी होता है, तो इसका जो राइट आंसर आएगा बारह आ जाएगा। सरकम सेंटर क्या होता है, ए बाई टू और बी बाई टू, इसका मतलब सर तीन कोमा दो आ जाएगा। एक sir centroid A by three और बी बाई थ्री, इसका मतलब दो कोमा चार बटा तीन आ जाएगा। ठीक है, ये होता है सर आपका केंद्रक। बोलो आया समझ में? ठीक है, चलो जी बहुत बढ़िया। ध्यान रखना बेटा, तो टू थर्टी पी एम पे जो क्लास आती है वो आपको बहुत अच्छे से अटेंड करनी है। उस क्लास में जहां पे मैंने कॉन्सेप्ट सिखाए, कॉन्सेप्ट के साथ में प्रैक्टिस भी करवाता हूं टू थर्टी पी एम वाली क्लास में, तो आना मत भूलना। उसमें हर बुक के क्वेश्चन होंगे, मेरा खुद का कंटेंट होगा, एनडीए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे, आर एस अग्रवाल का, लूसेंट का, सारे बुकों के मिला के क्वेश्चन होंगे और उससे बढ़िया प्रैक्टिस सेट आपको कहीं मिलेगा भी नहीं। ठीक है, विश्वास हो तो बहुत बढ़िया बात है और नहीं हो तो और भी बढ़िया बात है। अब मैं आपसे अगली क्लास के अंदर मिलूंगा। यहां तक का पोर्शन आपका कंप्लीट है। आगे कल की क्लास में अपन इसके कॉन्सेप्ट कंटिन्यू रखेंगे। मेरे जस्ट बाद में संजय सर की क्लास आएगी, उसमें भी आज कॉन्सेप्ट स्टार्ट होगा आर्टिकल। ठीक है, तो आज से नई क्लास आपकी स्टार्ट होगी the article. और एक चीज मैं आपको और बता दूं बेटा, आपका प्यार एंड सपोर्ट क्लास के अंदर जब क्लास सेव हो जाएगी तब आप देते रहिएगा, क्योंकि वही हमारे को एनर्जेटिक करती है। जितनी आप एनर्जी हमारे अंदर कमेंट करके डालोगे उतनी ही हम रिट्राइव करेंगे। ठीक है, चलो जी मिलता हूं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद। तेरह पॉइंट चौवन का।